तो दोस्तों, बोट ने अपनी नई वॉच लॉन्च कर दी है और ये अभी तक की बोट की सबसे बड़ी डिस्प्ले वाली वॉच है। इसमें 1.75 इंच की HD display है। इसके अलावा इसमें आप क्विक रिप्लाईज भी कर सकते हैं। ऐसे इसमें कई और सारे फीचर्स हैं, उनके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। पर उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे मैं जब भी ऐसी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको पता लग जाए। इस वीडियो में सबसे पहले हम इसकी unboxing करते हैं, उसके बाद मैं इसके फीचर्स आपके साथ शेयर करूंगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। वॉच का बॉक्स कुछ ऐसा आता है, ऊपर वॉच ब्लेज लिखा है, इस तरफ बोट का लोगो दे रखा है, बीच में वॉच की फोटो है। वॉच स्क्वायर डिजाइन में आती है। इसमें देखेंगे तो दो बटन्स देखने को मिलेंगे। आगे वीडियो में देखेंगे कि इन दो बटन्स के क्या यूज है। इस तरफ वॉच की HD display के बारे में बता रखा है जो 1.75 इंच की है। इसमें आपको ब्लड ऑक्सीजन मॉनिटरिंग भी मिलती है। बॉक्स के इस तरफ लिखा है फॉर द ट्रेल ब्लेजर्स और के एल राहुल की फोटो दे रखी है। दूसरी तरफ वॉच की फोटो दे रखी है और यहाँ नीचे बता रखा है कि ये वॉच एंड्रॉइड 5 और उससे ऊपर और iOS 12.1 और उससे ऊपर की डिवाइस के साथ यूज की जा सकती है। बॉक्स के पीछे की तरफ यहाँ बोट का लोगो है, नीचे वॉच की फोटो दे रखी है। इधर कुछ की फीचर्स हाईलाइट कर रखे हैं, जैसे इसमें 24/7 heart rate monitoring है, स्लीप मॉनिटरिंग है, cloud and custom watch faces है, कॉल अलर्ट्स है विद क्विक रिप्लाईज जो कि इस वॉच का नया फीचर है, text and social media notifications है, इसमें मल्टीपल स्पोर्ट्स मोड है, ये watch 3 ATM dust, sweat और स्प्लैश रेजिस्टेंट है। इसके अलावा इसमें कैमरा एंड म्यूजिक कंट्रोल्स है। बॉक्स के नीचे की तरफ इसके इंपोर्टर और मार्केटर की डिटेल्स दे रखी है जो कि इमेजिन मार्केटिंग प्राइवेट लिमिटेड है। इस वॉच की एमआरपी 6990 है, पर ऑनलाइन आपको ये लॉन्च डे के दिन 3499 की मिल जाएगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इसके लिंक दे रखी है, आप चाहें तो बाद में वहां जाके चेक कर सकते हैं। ये वाली वॉच मेरे पास एक्टिव ब्लैक कलर में है। तो चलिए दोस्तों, बॉक्स को ओपन करते हैं। बॉक्स खोलते ही सबसे ऊपर हमें वॉच रखी हुई मिल जाती है, जिसके ऊपर वॉच ब्लेज का स्टिकर लगा हुआ है। एक बार इसे साइड में रख देते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में हमें और क्या क्या मिलता है। वॉच के बाद बॉक्स में हमें एक बोट हेड का स्टिकर मिलता है। इस स्टिकर के बाद हमें बॉक्स में एक सॉफ्ट प्लास्टिक रैपर मिल जाता है, जिसमें I think watch की चार्जिंग केबल है। इसमें आपको ब्लैक कलर की मैग्नेटिक चार्जिंग केबल मिलती है, जिसके एक तरफ मैग्नेटिक कनेक्टर है और दूसरी तरफ यूएसबी ए पोर्ट है। इस बार केबल की लेंथ भी काफी बड़ी दी गई है, लगभग एक मीटर लेंथ की केबल है और इसकी क्वालिटी भी काफी अच्छी लग रही है। चार्जिंग केबल के बाद हमें कुछ पेपर डॉक्यूमेंटेशन देखने को मिल जाती है, जिसमें सबसे पहले हमें वारंटी कार्ड देखने को मिलता है। इस वॉच के साथ आपको एक साल की वारंटी मिलती है, जिसे आप पीछे दिए गए नंबर पर मिस कॉल करके एक्टिवेट कर सकते हैं। वारंटी कार्ड के बाद हमें बोट की पैम्पलेट देखने को मिल जाती है, जिसमें आप बोट के और प्रोडक्ट्स के बारे में जान सकते हैं। पैम्पलेट के बाद हमें वॉच की यूजर गाइड देखने को मिल जाती है, जिसे पढ़कर आप इसे ऑपरेट करना सीख सकते हैं। तो दोस्तों, ये सब था वॉच के बॉक्स के अंदर। अब चलिए वॉच के ऊपर से स्टिकर को हटा देते हैं और इसके बारे में बात करते हैं।
सबसे पहले वॉच की डिज़ाइन और डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं। वॉच स्क्वायर डायल के साथ आती है। इस वॉच में आपको बोट की अभी तक की सबसे बड़ी और हाई क्वालिटी डिस्प्ले देखने को मिलती है। इस वॉच में 1.75 इंच की 2.5D curved HD display है, जिसका 320 बाई 385 पिक्सल्स का रेजोल्यूशन है 286 पिक्सल्स पर इंच डेंसिटी के साथ। डिस्प्ले काफी विविड कलर शो करती है और बिल्कुल पास से देखने पर भी डिस्प्ले पिक्सलेटेड नहीं लगती है। 2.5D curve display के कारण हर एंगल से वॉच देखने में काफी अपीलिंग लगती है। वॉच में आपको 500 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है, तो आउटडोर में भी आप इसे आराम से यूज कर सकते हैं और काफी अच्छी विजिबिलिटी आपको सनलाइट में भी देखने को मिलती है। वॉच की बॉडी की बात करें तो वॉच की body light weight premium metal से बनी है और राइट साइड में आपको ऊपर और नीचे दो बटन्स देखने को मिलते हैं जो भी मेटल से बने हैं। वॉच के लेफ्ट साइड में बिल्कुल प्लेन एरिया है और वॉच साइड से काफी स्लिम दी गई है। टू बी एग्जैक्ट साइड से वॉच टेन एम एम थिक है। वॉच की बैक साइड में पॉलीकार्बोनेट का यूज किया गया है जो कि प्लास्टिक की फॉर्म होती है। ये काफी स्ट्रॉन्ग और लाइट वेट होती है। वॉच के बैक साइड में ऊपर बोट का लोगो, राइट साइड में कुछ इन्फो, नीचे boat watch Blaze, left side में चार्जिंग पिंस और बीच में आपको वॉच के सभी सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं। वॉच में आपको 22 mm के स्ट्रैप्स मिलते हैं जो कि रिमूवेबल है। इन्हें रिमूव करने के लिए पीछे आपको पिंस मिलती है जिन्हें प्रेस करके आप इन्हें वॉच से डिटैच कर सकते हैं। वॉच के बैंड्स हाथ में लेके काफी सॉलिड और हाई क्वालिटी के लग रहे हैं। इनके ऊपर आपको मैट फिनिश टेक्सचर देखने को मिलता है जो हाथ में काफी ग्रिप देता है। वॉच का बकल मेटल से बना है तो काफी हाई क्वालिटी का मटेरियल आपको वॉच पर देखने को मिल जाता है और वॉच हाथ में लेके काफी प्रीमियम लगती है। वॉच में डेडिकेटेड प्रोसेसर दिया गया है जिसका नाम Apollo 3 Blue Plus है। इस प्रोसेसर के कारण इस वॉच blaze का यूजर इंटरफेस और इसकी ट्रांजिशन पहले की बोट की वॉचेस के मुकाबले में ज़्यादा स्मूथ और रिस्पॉन्सिव है। Watch three eighty M dust, water और स्प्लैश रेजिस्टेंट है, जिसे 30 मीटर गहरे पानी में 30 मिनट्स तक टेस्ट करके देखा गया है। तो इस तरह के पानी से इस वॉच में कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी मैं इसे जानबूझ के पानी में डालने को नहीं बोलूँगा क्योंकि वाटर डैमेज की कोई वारंटी नहीं मिलती है। वॉच के साइड में दो बटन्स दिए गए हैं। इनमें से किसी भी बटन को 3 से 5 सेकंड्स तक प्रेस करके आप वॉच को ऑन कर सकते हैं। इसके बाद आपको वॉच पर बोट का लोगो शो हो जाएगा। वॉच ऑन होते ही आपको स्क्रीन पर बारकोड शो हो जाएगा, जिसे स्कैन करके आप वॉच की ऐप अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। इस पर स्वाइप अप करके आप वॉच के मॉडल नंबर, ब्लूटूथ वर्जन और फर्मवेयर वर्जन के बारे में जान सकते हैं। वॉच को अपने फ़ोन से पेयर करने के लिए आपको बोट हब ऐप अपने फ़ोन के ऐप स्टोर या प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड करनी है। ऐप डाउनलोड होने के बाद आपको ऐप को ओपन करना है और गेट स्टार्टेड बटन पर क्लिक करके अपने फ़ोन नंबर को डालना है, जिससे आपका न्यू अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अकाउंट क्रिएट होने के बाद आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स फिल करनी है, जिससे वॉच आपका हेल्थ डाटा सही से मेजर कर सके। इसके बाद आपको स्टार्ट पेयरिंग बटन पर क्लिक कर देना है और ऐप को सभी परमिशंस दे देनी है, जिससे वॉच के सभी फीचर्स ढंग से काम कर सके। अब आपको अपनी वॉच को फोन के पास लेके आना है और लिस्ट में वॉच शो होने के बाद आपको पेयर बटन पर क्लिक कर देना है और वॉच में पेयरिंग को एक्सेप्ट कर लेना है। इसके बाद आपकी वॉच फोन से पेयर होके ऑन हो जाएगी।
वॉच की तरफ बढ़ने से पहले एक बार इसकी ऐप को जल्दी से देख लेते हैं कि इसमें हमें क्या क्या मिलता है। ऐप में सबसे ऊपर आपको अपनी प्रोफाइल देखने को मिलेगी। प्रोफाइल के नीचे आप आज की सभी एक्टिविटीज चेक कर पाएंगे। एक्टिविटीज के नीचे आप कनेक्टेड वॉच देख पाएंगे, जिस पर क्लिक करते ही वॉच की सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। इसमें सबसे ऊपर आप अपनी वॉच, इसकी परसेंटेज और इसका करंट कनेक्शन स्टेटस चेक कर पाएंगे। इसके नीचे आपको कुछ वॉच फेसेस देखने को मिल जाते हैं और सी मोर बटन पर क्लिक करके आप hundred plus cloud watch faces को देख सकते हैं और डायरेक्ट ऐप से उन्हें अपनी वॉच में सेट कर सकते हैं। वॉच फेस सेट होने में लगभग एक मिनट लगता है। प्रोसेस कंप्लीट होते ही आपकी वॉच में नया वॉच फेस आ जाएगा। सभी वॉच फेसेस मुझे काफी हाई क्वालिटी के लगे और इनको लगाकर वॉच का डायल भी बहुत प्रीमियम लगता है। आप चाहें तो वॉच में कस्टम वॉच फेस भी सेट कर सकते हैं। इसके लिए आप अवेलेबल बैकग्राउंड में से कोई भी बैकग्राउंड चूज कर सकते हैं या फिर अपने फोन की फोटो लाइब्रेरी में से अपनी फोटो को भी वॉच में सेट कर सकते हैं। वॉच में मैंने मेरा कस्टम वॉच फेस सेट कर लिया है और फोटो के साथ भी डायल काफी अच्छा लग रहा है। वॉच के थ्रू अगर आप वॉच फेसेस सेट करना चाहते हैं तो आपको वॉच की सेटिंग्स में स्क्रीन सेटिंग्स के अंदर डायल सेटिंग्स में जाना है। इसके अंदर आपको इनबिल्ट छह वॉच फेसेस दिख जाएंगे, जिनमें से किसी भी वॉच फेस पर टैप करके आप उसे सेट कर सकते हैं। वॉच फेस को चेंज करने का एक शॉर्टकट मेथड भी है, वो है कि आपको करंट वॉच फेस पर कुछ सेकंड्स तक होल्ड करके रखना है। इसके बाद आपको सभी वॉच फेसेस शो हो जाएंगे और आप इजीली दूसरा वॉच फेस सेट कर सकते हैं। वॉच फेस के बाद आपको ऐप में जनरल सेटिंग्स मिलती है, जिसमें सबसे ऊपर आपको 24 आवर फॉर्मेट में टाइम को सेट करने का ऑप्शन मिलता है। नीचे आपको ऑटोमेटिक हार्ट रेट डिटेक्शन का टॉगल मिलता है, जिसे ऑन कर देने पर वॉच पूरे दिन में ऑटोमेटिकली आपकी हार्ट रेट मॉनिटर करती रहेगी। इसके बाद वेक जेस्चर है, जिसे ऑन करने पर जैसे ही आप अपनी रिस्ट को टाइम देखने के लिए ऊपर करेंगे तो अपने आप वॉच की स्क्रीन ऑन हो जाएगी। लास्ट में वेदर को सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में सेट करने का टॉगल मिलता है। इसके बाद आप डायरेक्ट ऐप से वॉच में अलार्म सेट कर सकते हैं। अलार्म के बाद आपको अलर्ट का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आपको सबसे पहले सेडेंट्री अलर्ट मिलता है। अगर आप किसी भी जगह एक घंटे से ज्यादा देर तक बैठेंगे तो वॉच आपको रिमाइंड कर देगी कि अब आपको उठ के थोड़ा वॉक करना है। नीचे आप इसका स्टार्ट और एंड टाइम सेट कर सकते हैं कि कितने बजे से कितने बजे तक आपको सेडेंट्री अलर्ट चाहिए। ऐसे ड्रिंक वाटर रिमाइंडर है, जिसे ऑन करके आप स्टार्ट और एंड टाइम सेट कर सकते हैं। फिर उसी हिसाब से आपको वॉच पानी पीने के लिए रिमाइंड कर देगी। दोनों ही काफी यूजफुल फीचर्स है अगर आप इन्हें ढंग से यूज करें तो। अलर्ट्स के बाद आपको ऐप नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आप जिस ऐप से नोटिफिकेशन चाहते हैं उसके टॉगल को ऑन कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपके पास व्हाट्सएप मैसेज आएगा तो आपको वॉच की स्क्रीन पर शो हो जाएगा। ऐसे अगर आपके पास फोन में कॉल आएगी तो वॉच में आपको वाइब्रेशन के साथ अलर्ट शो हो जाएगा, जिसमें ऑरेंज आइकन पर क्लिक करके आप कॉल को म्यूट कर सकते हैं और रेड बटन पर क्लिक करके कॉल को रिजेक्ट भी कर सकते हैं। वॉच के थ्रू आप कॉल्स को आंसर नहीं कर सकते हैं, पर क्विक रिप्लाईज दे सकते हैं। क्विक रिप्लाईज का सपोर्ट सिर्फ कॉल और मैसेजेस के लिए है। आईओएस ऐप में अभी क्विक रिप्लाईज का ऑप्शन नहीं है, शायद फ्यूचर अपडेट में आ जाएगा। पर अगर आप एंड्रॉइड ऐप में देखेंगे तो जनरल सेटिंग्स में आपको कॉल रिमाइंडर का टॉगल मिलेगा, जिसे ऑन करने के बाद अगर आपके पास कॉल आएगी तो वॉच में आपको रिजेक्ट बटन के साइड में मैसेज का बटन भी मिलेगा, जिस पर टैप करके आप जो चाहें वो क्विक रिप्लाई सिलेक्ट करके डायरेक्ट वॉच से भेज सकते हैं। आप चाहें तो क्विक रिप्लाई मैसेजेस की डिफॉल्ट टेम्पलेट्स को क्विक रिप्लाई की सेटिंग्स में जाकर चेंज कर सकते हैं और अपने हिसाब से मैसेजेस लिख सकते हैं। अगर आपके पास कोई नॉर्मल मैसेज आएगा तो उसमें भी आपको क्विक रिप्लाई का ऑप्शन मिल जाएगा।
लास्ट में ऐप के अंदर आपको टेक पिक्चर का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आपको इनेबल इमेज कैप्चर को ऑन कर देना है अगर आप वॉच के थ्रू फोटोज लेना चाहते हैं। इस वॉच का जो बेस्ट फीचर मुझे लगा वो है कि आप वॉच का यूज करके डायरेक्ट फोन की कैमरा ऐप के थ्रू फोटोज ले सकते हैं। अभी तक जो मैंने इस रेंज में वॉचेज यूज की है उनमें वॉच की ऐप के अंदर आपको अलग से कैमरा दिया होता है। इसमें आपको बस वॉच में कैमरा ऐप को ओपन करना है और फिर रिमोट के जैसे आप इस वॉच को यूज करके डायरेक्ट फोन की कैमरा ऐप से फोटोज ले सकते हैं। वॉच में आपको अच्छी डिस्प्ले तो देखने को मिलती है, पर अच्छी डिस्प्ले के साथ इसका यूज़र इंटरफेस भी मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। काफ़ी क्लीन यूज़र इंटरफेस है और सभी आइकन्स, एनिमेशन बहुत ही हाई क्वालिटी की आपको इसमें देखने को मिलती है। वॉच को यूज़ करने के लिए आपको साइड में ऊपर और नीचे दो बटन्स मिलते हैं, जिसमें से नीचे वाले बटन को दबाकर आप सभी स्पोर्ट्स मोड को डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं और ऊपर वाले बटन को वॉच की मेन स्क्रीन पर दबाकर आप वॉच की सभी ऐप्स को ओपन कर सकते हैं और इस बटन को फिर से दबाकर आप वॉच में फिर से बैक आ सकते हैं। वॉच की होम स्क्रीन पर स्वाइप डाउन करके आप क्विक कंट्रोल्स एक्सेस कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहले रेज टू वेक को ऑन ऑफ करने का कंट्रोल है। इसके बाद आपको वॉच की सेटिंग्स का शॉर्टकट कंट्रोल मिलता है। सेटिंग्स के बाद आपको वॉच की ब्राइटनेस सेट करने का कंट्रोल मिलता है, जिसमें आप ऊपर नीचे स्लाइड करके ब्राइटनेस कम ज्यादा कर सकते हैं। इसके बाद आपको डीएनडी कंट्रोल मिलता है, जिसे ऑन करने के बाद वॉच में नोटिफिकेशंस नहीं आएगी। डीएनडी के बाद आपको फ्लैश लाइट का कंट्रोल मिलता है, जिस पर टैप करने के बाद वॉच की स्क्रीन फुल ब्राइटनेस के साथ व्हाइट कलर शो करती है, जो अंधेरे में काफी यूजफुल होता है। टॉर्च के बाद आपको अलार्म का शॉर्टकट कंट्रोल मिलता है, जिसमें प्लस बटन पर टैप करके आप वॉच में अलार्म सेट कर सकते हैं। जब वॉच की अलार्म एक्टिव होगी तो वॉच में वाइब्रेशन होगी। आप वॉच में बैक जाने के लिए लेफ्ट टू राइट स्वाइप भी कर सकते हैं। कंट्रोल सेंटर में इसके अलावा आपको नीचे डेट और डे देखने को मिलता है, ऊपर राइट साइड में बैटरी और लेफ्ट साइड में करंट टाइम देखने को मिलता है। नीचे स्वाइप अप करके आप कंट्रोल सेंटर को बंद कर सकते हैं। वॉच की होम स्क्रीन पर लेफ्ट राइट स्वाइप करके आप क्विक ऐप्स एक्सेस कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहले वेदर ऐप है, जिसमें आप करंट वेदर चेक कर सकते हैं। वेदर ऐप के बाद आपको स्लीप ट्रैकिंग, स्लीप ट्रैकिंग के बाद आपको म्यूजिक कंट्रोल ऐप मिलती है। म्यूजिक कंट्रोल के बाद आपको हार्ट रेट मॉनिटरिंग ऐप मिलती है। हार्ट रेट मॉनिटरिंग ऐप के बाद लास्ट में आपको डेली एक्टिविटी रिकॉर्ड चेक करने की ऐप मिलती है। होम स्क्रीन पर स्वाइप अप करके आप सभी मैसेजेस चेक कर सकते हैं। वॉच में 14 स्पोर्ट्स मोड है, जिन्हें आप साइड में नीचे दिए गए बटन को दबाकर डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं। फिर इस लिस्ट में से जिस स्पोर्ट को आप करना चाहते हैं उस पर टैप करके उसे एक्टिव कर सकते हैं। अब प्ले बटन पर क्लिक करके आप इस स्पोर्ट को स्टार्ट कर सकते हैं। वर्कआउट स्टार्ट होते ही आपको काफी क्लीन और हाई एंड यूजर इंटरफेस देखने को मिलता है, जिसमें सबसे ऊपर आप किलोमीटर्स में डिस्टेंस कवर्ड, नीचे timer, calories burn, heart rate और पेस चेक कर सकते हैं। वर्कआउट करते वक्त लेफ्ट स्वाइप करके आप म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हैं। वर्कआउट को स्टॉप करने के लिए आपको ऊपर वाले बटन को प्रेस करना है। इसके बाद ग्रीन बटन को दबाकर आप वर्कआउट को कंटिन्यू कर सकते हैं और रेड बटन को दबाकर वर्कआउट को एंड कर सकते हैं। होम स्क्रीन पर साइड बटन को एक बार प्रेस करके आप सभी वॉच की ऐप्स को एक्सेस कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहले वर्कआउट ऐप है, जिसे अभी हम देख चुके हैं। वर्कआउट के बाद आपको सभी वर्कआउट रिकॉर्ड चेक करने की ऐप मिलती है। इसके बाद आपको हार्ट रेट मॉनिटरिंग ऐप मिलती है, जिसमें आप अपनी हार्ट रेट चेक कर सकते हैं।
अगर आपने वॉच पहनी नहीं होगी तो वॉच आपको स्क्रीन पर मैसेज शो कर देगी और हार्ट रेट तभी मॉनिटर होगी जब आप इसे पहनेंगे। तो एक्चुअल में वॉच के सेंसर्स काम करते हैं और सच में आपको एक्यूरेट हार्ट रेट शो होती है। हार्ट रेट के बाद आपको एस पी ओ टू ऐप मिलती है, जिसमें आप अपने ब्लड का ऑक्सीजन लेवल चेक कर सकते हैं। वॉच आपके हाथ को सेंस करती है और हाथ में पहनने के बाद ही एक्चुअल S P O two measuring start होती है। वॉच एस पी ओ टू के साथ आपकी हार्ट रेट भी शो करती है। ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप एस पी ओ टू के बारे में और जान सकते हैं। एस पी ओ टू के बाद आपको एक्टिविटी रिकॉर्ड ऐप मिलती है, जिसमें आप अपने टोटल स्टेप काउंट्स और कैलोरीज बर्न चेक कर सकते हैं। इसके बाद वॉच में आपको ब्रीथ ट्रेनिंग ऐप मिलती है, जो कि ब्रीदिंग एक्सरसाइज करने में हेल्प करती है। इस ऐप में आप राइट कंट्रोल पर क्लिक करके इसकी इंटेंसिटी सेट कर सकते हैं, लेफ्ट कॉर्नर पर क्लिक करके सेशन का टाइम सेट कर सकते हैं और नीचे दिए गए प्ले बटन को दबाकर ब्रीदिंग एक्सरसाइज को स्टार्ट कर सकते हैं। अब आपको वॉच की गाइड के हिसाब से इनहेल और एक्सहेल करना है। ये ऐप मेरी पर्सनल फेवरेट है। ब्रीदिंग ऐप के बाद आपको म्यूजिक कंट्रोल ऐप मिलती है, जो कि एक तरह से आपके फ़ोन की म्यूजिक ऐप का रिमोट कंट्रोल है। तो आप डायरेक्ट वॉच के थ्रू अपने फ़ोन की म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। म्यूजिक ऐप के बाद मैसेजेस ऐप है, जिसमें आप सभी ऐप्स की नोटिफिकेशन एक जगह चेक कर सकते हैं। नीचे दिए गए डस्टबिन आइकन पर क्लिक करके आप सभी मैसेजेस को डिलीट कर सकते हैं। मैसेज ऐप के बाद आपको वेदर ऐप मिलती है, जिसमें आप करंट वेदर चेक कर सकते हैं और स्वाइप अप करके आप वेदर फोरकास्ट भी चेक कर सकते हैं। इसके अलावा आपको वॉच में स्टॉप वॉच मिलती है और स्टॉप वॉच के बाद आपको टाइमर ऐप भी मिलती है। वॉच में आपको फाइंड फोन ऐप भी मिलती है, जिस पर टैप करने के बाद आपके फोन में साउंड प्ले हो जाता है और आप साउंड को फॉलो करके अपने फोन को ढूंढ सकते हैं। इसके अलावा वॉच की सेटिंग्स में आपको नाइट मोड का ऑप्शन मिलता है, जिसे ऑन करने के बाद वॉच की स्क्रीन डिम हो जाती है और अंधेरे में आप वॉच को आराम से यूज कर पाते हैं। वॉच सेटिंग्स में आपको वाइब्रेशन की इंटेंसिटी कम ज्यादा करने का ऑप्शन भी मिलता है, जिसमें लो, मीडियम और हाई इंटेंसिटी है। अगर आप वॉच की पावर ऑफ या रीस्टार्ट करना चाहते हैं तो आप वॉच की सेटिंग्स में से कर सकते हैं या ऊपर वाले बटन को कुछ सेकंड्स तक प्रेस करके डायरेक्ट होम स्क्रीन से भी कर सकते हैं। वॉच में आपको फास्ट चार्जिंग भी मिलती है, जिससे आप कोई भी 10 वोल्ट का अडेप्टर यूज़ करके चार्ज कर सकते हैं और 10 मिनट चार्ज करके आपको एक दिन यूज़ करने तक की बैटरी मिल जाती है। वॉच में आपको 220 एम एच की बैटरी मिलती है, जिसे आप नॉर्मल यूजेस में 7 दिन तक यूज़ कर सकते हैं और हैवी यूजेस में 3 से 4 दिन तक यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में बताओ आपको वॉच कैसी लगी। मुझे तो ये वॉच बहुत पसंद आई। सबसे बेस्ट मुझे इसकी डिस्प्ले और इसका यूज़र इंटरफेस लगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। आई होप आपको ये video achi lagi होगी। अगर आपको video achi lagi है तो video को like करके channel को subscribe कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे मैं जब भी ऐसी वीडियो अपलोड करूं तो आपको पता लग जाए। अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके पूछ सकते हैं, मैं आप सबके रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। फिर मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। इस video को देखने के लिए धन्यवाद।